Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Polity का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चंस पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्ति कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है? आराम से चारों ही ऑप्शंस पढ़ो और इस क्वेश्चन का सही आंसर दो। तो सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट 1928 ने समर्थन किया था। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकार क्या हैं, जल्दी बताओ। आपकी जानकारी के लिए बता दूं, ये सारे क्वेश्चंस उत्तर प्रदेश के किसी ना किसी एग्जाम में आपसे पूछे गए हैं। और मैं आपको ये भी बता देता हूं, आप खुद देखना, जो मेरा टॉपिक है आज संविधान का वो है मौलिक अधिकार। आपको खुद लगेगा कि क्या ये क्वेश्चंस मैं आपको करवा रहा हूं यूपीएसआई लेवल के हैं या नहीं, तो आप खुद जज करना इस चीज को, ठीक है। तो मौलिक अधिकार जो है ये न्यायालय में वाद योग्य हैं, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। मौलिक अधिकार, इसके बाद आपको बताना है कि क्या कर सकते हैं मौलिक अधिकारों के लिए हम, जल्दी बताओ। तो जो मौलिक अधिकार हैं वो आपातकालीन स्थिति में जो है वो निलंबित किए जाते हैं, और निलंबित करने का अधिकार जो है वो राष्ट्रपति के पास होता है सर। चौथा ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। यहां पर देख लीजिए, भारत में मौलिक अधिकारों के संबंध वक्तव्य पर विचार कीजिए, ठीक है भैया। यहां पर बोला है कि ये राजकृत के विरुद्ध गारंटी है, एक गारंटी है, बिल्कुल है, पहला ऑप्शन करेक्ट। वो कह रहा है ये संविधान के भाग 3 में सूचीबद्ध है, बिल्कुल है। उसके बाद है सामाजिक, आर्थिक तथा राजनीतिक न्याय सुनिश्चित करते हैं। देखो सामाजिक, आर्थिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय जो है वो कौन सुनिश्चित करता है? संविधान की प्रस्तावना का उद्देश्य, तो ये गलत है। आर्थिक अधिकार में ये आपका मौलिक अधिकार में शामिल नहीं है। यह संयुक्त राज्य अमेरिका के अधिकारों के बिल की भांति नहीं है, क्यों नहीं है? वहीं से तो लिया है, तो चौथा ऑप्शन भी गलत है। तो यहाँ पर पहला और दूसरा सही हो जाएगा। और कौन से ऑप्शंस में दिया सर? पहले ही ऑप्शंस में दिया, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्राप्त है? तो आप सभी लोग जानते हैं कौन से आर्टिकल से कौन से आर्टिकल के तहत है, 12 से 35 के बीच, दूसरा option correct. Next question start करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैं डेली बेसिस पे अनअकैडमी पर 4 स्पेशल क्लास लेता हूं, चारों ही स्पेशल क्लास बिल्कुल फ्री होती हैं। हर क्लास में इसलिए बता रहा हूं सर, आप आकर के तो देखो एक बार, अगर आपको क्लास समझ में नहीं आए तो यार चले जाना, है ना। और किसी भी एक क्लास में आ जाओ, चारों स्पेशल क्लास का बोल ही नहीं रहा हूं। 9 बजे फ्री नहीं हो तो 11 बजे आ जाओ, 11 बजे फ्री नहीं हो तो 12:30 पे आ जाओ, 12:30 पे फ्री नहीं हो तो 2 बजे आ जाओ, कोई एक क्लास में आ जाओ भाई। अगर आपको क्लास पसंद ना आए, साला क्लास को डिसलाइक करना और चले आना और बोल देना कि सर आपको पढ़ाना नहीं आता, मुझे कोई आपत्ति नहीं होगी। लेकिन यूपीएसआई के लिए जितनी मेहनत कर रहा हूं ना, आप समझ जाओगे जब आप वहां पर आओगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है सारी क्लास का, अगर आप दिए गए लिंक से नहीं पहुंच पा रहे हो तो पूरा ट्यूटोरियल बता दे रहा हूं कैसे पहुंचना है।
आप लोगों को सबसे ज़्यादा दिक्कत हो रही है मेरी स्पेशल क्लास लेने पे, जो रोज़ सुबह ग्यारह बजे चलती है। आप जैसे ही अनअकैडमी पर अपना अकाउंट बनाएंगे तो आपके सामने ये विंडो खुल करके आएगी, तो आपको यूपी ट्रिपल एस सी सर्च करना है, यूपी ट्रिपल एस सी या स्टेट पीसीएस में आपको ये यूपी ट्रिपल एस सी देखने को मिल जाएगा। तो हमने ये देखो ये मिल गया यूपी ट्रिपल एस सी, तो हमने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद हमने Hindi को जो है वो सिलेक्ट कर लिया, हमको Hindi मीडियम से पढ़ना है। आगे की जो आपकी प्रोसेसिंग है वो यहाँ पर हो जाएगी और आपको यहाँ पर यूपी ट्रिपल एस सी लिख करके आ जाएगा। देखो ये लिख करके आ गया यूपी ट्रिपल एस सी। अब यूपी ट्रिपल एस सी कैटेगरी में आपको कुछ नहीं करना, आपको जाना है ये सर्च पे और यहाँ पर आपको मेरा नाम सर्च करना है। मेरा नाम है Tariq Sarwar, T A R I Q, Tariq Sarwar, ये मेरा नाम है। तो देखो मैं आपको वहां पर दिख जाऊंगा, ये दिख गया मैं, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप करोगे तो आपके सामने इसको आप क्लिक करोगे तो मेरी सारी क्लासेस आपके सामने आ जाएंगी, जो आगामी क्लास होंगी वो भी आ जाएंगी। देखो ये सारी क्लासेस आ गई। अभी हाल ही मैं क्लास लेकर के हटाऊँ सैंतीस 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 मिनट पहले, तो आपको मेरी क्लास देखना है, सपोज करो यही वाली क्लास देखना है, तो मैं आ, मैंने क्लिक किया। तो अब क्या करना पड़ेगा सर, आपको क्लास अनलॉक करना पड़ेगी। जैसे ही मैंने आपको क्लास में किया तो अनलॉक कोड आपको मांगा है, तो अनलॉक कोड है आपका INDIANSTUDY, जो कि हमारे चैनल का नाम है INDIANSTUDY, कहीं भी कोई भी स्पेस नहीं है ये है, और इसको हमने अनलॉक कर दिया। अब आपके सामने क्लास अनलॉक हो गई। आराम से आप क्लास का लुत्फ़ उठाइए और डेली बेसिस पे आपके पास नोटिफिकेशन भी पहुंच जाया करेगी। अब आपको समझ में अभी आ गया होगा सब कुछ, ठीक है। अब मिलते हैं, जैसे भी आपकी क्लास होगी आप उस तरीके से देख लीजिएगा, जैसा कि मैंने आपको बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक उपचारों को संघीय संसद राज्य विधान पालिकाओं द्वारा बनाए गए नियमों को कानून पर प्राथमिकता देता है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? अनुच्छेद थर्टीन। अनुच्छेद थर्टीन में कहा गया है कि संघ एवं राज्य कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगा जो मौलिक अधिकार के आ, मतलब विरुद्ध होगा, ठीक है। पहला ही ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुच्छेद तेरह का उद्देश्य उद्देश्य निम्नलिखित में से किस किसके संदर्भ में संविधान की सर्वोच्चता सुनिश्चित करना है? तो मौलिक अधिकारों के संदर्भ में, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। बाकी दो ऑप्शन गायब हो गए क्या? चलो हटाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में समता का समता का अधिकार पांच अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किए गए हैं, कहां से कहां तक है? देखो जरा कहां से कहां तक पूछा गया ये क्वेश्चन, बोल तो रहा हूं पता चलेगा आपको कितना बेहतरीन क्वेश्चंस लेकर के आया हूं। चौदह से अठारह तक, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। समानता का अधिकार निम्नलिखित में से किन अनुच्छेदों के अंतर्गत आता है? अनुच्छेद तेरह के अंतर्गत नहीं आता है भैया, अभी तो पढ़ा है तेरह के अंतर्गत संघ या राज्य कोई भी ऐसा कानून नहीं बनाएंगे जो मौलिक अधिकारों के विरुद्ध होगा, ये थोड़ी ना आता है इसमें। चौदह आता है, पंद्रह आता है, सोलह आता, दो तीन चार आते हैं, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा विधायन सत्ता पर पूर्ण पूर्ण नियंत्रण लगाता है। विधायन सत्ता का मतलब है विधि के समक्ष समता का अधिकार। कौन से आर्टिकल में दिया? आर्टिकल नंबर 14 में दिया सर। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद कानून के समक्ष समानता से संबंधित है? कानून के समक्ष समानता, अभी हाल ही मैंने आपको बताया कि विधि के समक्ष समानता का अधिकार कौन से आर्टिकल में वर्णित है सर? तो आर्टिकल नंबर 14 में वर्णित है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। विधि का नियम या कानून का अधिराज का मतलब क्या होता है, जल्दी बताइए। तो इसका मतलब होता है कि सभी के लिए एक कानून और सभी के लिए एक न्याय तंत्र। पहला ही ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। धर्म जाति के आधार आधार पर विभेद का प्रतिषेध, जो कि भारतीय संविधान के आर्टिकल नंबर 15 में निहित है, एक मूलाधिकार है जिसके अधीन वर्गीकृत किया गया है। जिसके अधिकृत अधि, अधिकृत क्या, किसके अधिकृत वर्गीकृत किया गया है? आर्टिकल नंबर 15 जो है वो समता के अधिकार के अंतर्गत आता है, क्योंकि समता का अधिकार 14 से लेके 18 तक वर्गीकृत किया गया है। ठीक है, पहले ही चौथा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा एक लोक नियोजन के विषय में भारत के सभी नागरिकों को अवसर की समानता की प्रत्याभूति प्रदान करता है? यानी कि लोक नियोजन का मतलब है लोक नियोजन में समान अवसर की प्रधानता। ये किसमें है? तो देखो आर्टिकल नंबर 16 में है, और आर्टिकल नंबर 16 के ए और बी में है या फर्स्ट और सेकंड में है। तो कौन से आर्टिकल में? दूसरा ऑप्शन यहां पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सर। ठीक है, बताओ आ रहा है ना मजा? आ रहा होगा मजा, और नहीं आ रहा हो तो भैया इससे अच्छा नहीं पढ़ा पाऊंगा। भारतीय संविधान में जैसा निहित है कि निम्नलिखित में से कौन सा समानता के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है? समानता के अधिकार में कौन सा सम्मिलित नहीं है, जल्दी बताओ। तो यहाँ पर देखो आर्थिक समानता के बारे में नहीं बढ़ाया गया है। सामाजिक समानता, सामाजिक समानता का मतलब अर्थात अनुच्छेद 15 से है, जिसमें धर्म जाति लिंग विभेद के आधार पर बताया गया है। कानून के समक्ष समानता आर्टिकल 14 में है, जिसमें विधि के समक्ष समानता बताई गई है। अवसर की समानता आर्टिकल नंबर 16 है, जिसमें लोक नियोजन में समानता बताई गई है। लेकिन आर्थिक समानता आपको 15 से लेकर पूरे समता के अधिकार में नहीं मिलेगा, जो कि 14 से 18 के बीच में है, तो आप समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने भारतीय न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन का मौलिक अधिकार निगमन करने हेतु सक्षम किया? तो किसने किया सर? तो आपका सही आंसर हो जाएगा संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी। जो हमारी संविधान की प्रस्तावना में जो शब्द समाजवादी यूज हुआ है, है ना, तो वह शब्द जो है वो गांधी जी और नेहरू जी की विचारधारा से आधारित है। अर्थात इसका मतलब ये होगा कि हर भारत का नागरिक को समान, यानी कि सभी को समान समझा जाएगा। बिल्कुल ठीक है, यहाँ पर यानी कि ऐसा नहीं कि कोई लेडीज है तो उसको गलत सम, कम समझा जाएगा और जेंट्स को ज्यादा समझा जाएगा, ऐसे नहीं, सभी को समान। पहला ठीक है। चौदह है आपका कि विधि के समान समानता का अधिकार सभी को दिया जाएगा, बिल्कुल ठीक है। सोलह में आपका दिया है लोक नियोजन में समानता, बिल्कुल ठीक है, ये भी बिल्कुल ठीक है। तो तीनों ही ऑप्शन जो है वो आपके बिल्कुल करेक्ट हैं। चौथा ऑप्शन करेक्ट, जो कि सभी मिलकर विधि के समान और समा, समान कार्य के लिए समान वेतन के लिए परिस्थितियां बताएंगे। ठीक है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना प्रयुक्त समाजवाद शब्द को निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के साथ मिलाकर पढ़ने से सर्वोच्च न्यायालय को समान कार्य के लिए समान वेतन को मौलिक अधिकार में परिभाषित करने की शक्ति प्राप्त हुई?
तो अभी हाल ही पढ़ा था आपने कौन कौन से आर्टिकल को, समाजवाद उसमें बताया था, आर्टिकल 14 और 16 में पढ़ा था, देखो चौथा ऑप्शन करेक्ट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस प्रावधान द्वारा अस्पृश्यता का उन्मूलन दिया गया है? अनटचेबिलिटी, अनुच्छेद 17 के द्वारा, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है? वही क्वेश्चन अलग तरीके से पूछा, आर्टिकल नंबर 17। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के द्वारा अस्पृश्यता की समाप्ति की व्यवस्था की गई है? वही question, language change, article number 17, क्योंकि ये सारे क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर के हैं इसलिए रिपीटेड मिल रहे हैं। ठीक है, देखो ऊपर वाला 2013 2015 में आया था, फिर देखो 2017 में आया ये, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, और उत्तर प्रदेश के एग्जाम में आए। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 17 में क्या निहित है? तो अनुच्छेद 17 में अस्पृश्यता का उन्मूलन दिया है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का छुआछूत उन्मूलन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? आर्टिकल नंबर 15 से, सॉरी 17 से, जिसमें अनटचेबिलिटी दिया हुआ है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति को किस अनुच्छेद के अंतर्गत मौलिक सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तथा सांस्कृतिक अधिकार दिए गए हैं? भैया अस्पृश्यता का उन्मूलन यही तो होता था, जो ऊंची जाति वाले जो लोग थे वो नीची वाली जाति लोगों को बिल्कुल बिल्कुल बेकार समझते थे, तो ये उन्हीं से संबंधित है। तो यहाँ पर दूसरा कौन सा सत सत्रह यानी कि आर्टिकल नंबर 17, चौथा ऑप्शन करेक्ट होगा सर। देखो अब लैंग्वेज कितनी खतरनाक तरीके से घुमा दी है ना। चलो सर नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मूल अधिकारों के किस संवर्ग में अस्पृश्यता के रूप में दिए गए विभेदन के विरुद्ध संरक्षण समाविष्ट है? तो अस्पृश्यता का जो अधिकार है वो कहाँ कहाँ पर दिया गया है, कहाँ पर वर्गीकृत है? तो आप सभी लोग जानते हैं ये समता के अधिकार में वर्णित है, क्योंकि समता का अधिकार 14 से लेकर 18 तक है और 17 इसी के बीच आएगा, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट। लास्ट क्वेश्चन देखो सर, भारत में अस्पृश्यता का निवारण निम्नलिखित में से किन उपायों द्वारा जो है वो आप कर सकते हैं? आप सोच करके बताना, इस क्वेश्चन का आंसर देना, पॉइंट बेस पे आपको आंसर देना है। बहुत बेहतरीन क्वेश्चन हैं, बताओ आया मजा? इसी लेवल के मैं क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। अभी इसके और क्वेश्चंस आएंगे मूल अधिकार के, क्योंकि टॉपिक बड़ा है। ठीक है, तो वीडियो में हमारे साथ बने रहिए, और सर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर करूँ। यार 500 लाइक का टारगेट रख रहा हूँ, फिर भी कंप्लीट नहीं कर पा रहे हो, बताओ। इतनी मेहनत कर रहा हूँ, हर चीज़ आपको लिए प्रोवाइड करवा रहा हूँ, अब क्या ही बोलूँ मैं। चलिए, अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।